नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के प्रारंभिक स्कूलों में मिड डे मील का सोशल ऑडिट शुरू। Jharkhand के प्रारंभिक स्कूलों में 10 अगस्त से 2021-22 साल के लिए मिड डे मील का सोशल ऑडिट शुरू हो गया है। 10 अक्टूबर तक 7000 स्कूलों में सोशल ऑडिट की प्रक्रिया पूरी की जानी है। मिड डे मील के साथ साथ समग्र शिक्षा अभियान का भी ऑडिट किया जाएगा। स्कूलों के लिए अलग अलग प्रश्नावली तैयार की गई है। स्कूलों के ऑडिट के लिए डेढ़ सौ से ज़्यादा बिंदु तैयार किए गए हैं। इस आधार पर स्कूलों का ऑडिट किया जाएगा। स्कूलों की बेसिक जानकारी के अलावा छात्रों को किताबें, पाठ्य पुस्तक, पोशाक, छात्रवृत्ति का भुगतान हुआ या नहीं, उनका परीक्षा परिणाम, नामांकन का आधार से लेकर कई अन्य बिंदुओं पर इसकी जानकारी ली जाएगी। वहीं शिक्षकों संबंधित जानकारी देनी होगी। वहीं कितने शिक्षक और किन किन विषयों के शिक्षक कार्यरत हैं, शिक्षकों के समय पर स्कूल आने, नहीं आने और जल्दी चले जाने की भी रिपोर्ट तैयार करानी होगी। 14 अगस्त को ईडी के सामने पेश नहीं होंगे Cm Hemant. Jharkhand जमीन घोटाला मामले में ईडी ने Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को समन भेजा था। हेमंत सोरेन को 14 अगस्त साढ़े दस बजे कार्यालय पर पूछताछ के लिए बुलाया गया था, लेकिन खबर है कि Jharkhand सीएम 14 अगस्त को ईडी के सामने पेश नहीं होंगे। दरअसल हेमंत सोरेन को ईडी ने जमीन घोटाले मामले में पूछताछ के लिए समन जारी किया था। 14 अगस्त को सुबह दस बजकर तीस मिनट पर उन्हें Ranchi में ईडी कार्यालय आने को कहा गया था, लेकिन अब वह ईडी के सामने पेश नहीं होंगे। जानकारी के मुताबिक Cm Hemant सोरेन जांच एजेंसियों से आगे के लिए समय मांग कर सकते हैं। गौरतलब है कि हेमंत सोरेन को यह समन ईडी से जुड़े जमीन घोटाले के ईसीआईआर संख्या पच्चीस बाई तेईस में किया गया है। जानकारी के मुताबिक ईडी ने Ranchi में जमीन घोटाला से जुड़े मामले में 9 फरवरी और 15 फरवरी को बड़गाई अंचल का सर्वे किया था। इसके अलावा कोलकाता के रजिस्ट्रार ऑफ इंश्योरेंस कार्यालय का भी सर्वे किया गया था। बीजेपी नेता राजेंद्र प्रसाद साहू पर गोलीबारी से लोगों में आक्रोश। लातेहार जिला परिषद के पूर्व उपाध्यक्ष और कोयला व्यवसायी राजेंद्र प्रसाद साहू पर शनिवार की शाम हुई गोलीबारी की घटना से लोगों में भारी आक्रोश है। घटना के विरोध में रविवार को बालूमाथ प्रखंड मुख्यालय में बड़ी संख्या में लोगों ने सड़क पर उतरकर विरोध प्रदर्शन किया। इस दौरान स्थानीय लोगों ने रविवार को प्रखंड मुख्यालय के सभी प्रतिष्ठानों को घटना के विरोध में बंद रखा है। पूर्व जिला परिषद उपाध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद साहू पर शनिवार को अज्ञात अपराधियों ने फायरिंग कर दी थी। इस घटना में राजेंद्र प्रसाद साहू को पांच गोली लगी थी, जिससे वह गंभीर रूप से घायल हो गए थे। हालांकि स्थानीय लोगों की तत्परता से उन्हें तत्काल बालूमाथ अस्पताल पहुंचाया गया था। इसके बाद उन्हें बेहतर इलाज के लिए Ranchi रेफर कर दिया गया था।
एनडीए प्रत्याशी यशोदा देवी 17 अगस्त को करेंगी नॉमिनेशन। डुमरी विधानसभा उपचुनाव की सरगर्मी धीरे धीरे परवान चढ़ने लगी है। इस उपचुनाव के लिए एनडीए गठबंधन ने भी अपना प्रत्याशी उतारा है। आजसू ने यशोदा देवी को प्रत्याशी बनाया है। यशोदा देवी आगामी 17 अगस्त 2023 को नॉमिनेशन करेंगी। बता दें कि रविवार 13 अगस्त को Ranchi के हरमू स्थित बीजेपी कार्यालय में भारतीय जनता पार्टी और आजसू पार्टी की बैठक में आजसू की यशोदा देवी को डुमरी विधानसभा उपचुनाव के लिए एनडीए प्रत्याशी बनाने का निर्णय लिया गया। बता दें कि यशोदा देवी Jharkhand आंदोलनकारी दिवंगत दामोदर महतो की पत्नी है। गिरिडीह में अपने लाल के अंतिम दर्शन को उमड़ा जनसैलाब। जम्मू कश्मीर के पुलवामा में आतंकी हमले में शहीद सीआरपीएफ जवान अजय कुमार राय 31 वर्षीय का पार्थिव शरीर रविवार की दोपहर गिरिडीह जिला अंतर्गत देवरी के ढेंगाडीह स्थित पैतृक घर पहुंचा। अपने लाल के अंतिम दर्शन के लिए लोग उमड़ पड़े। शहीद के पार्थिव शरीर को ढेंगाडीह पंचायत सचिवालय प्रांगण में रखा गया था। यहां पर केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी, विधायक केदार हाजरा, SP Deepak Kumar Sharma, commandant Kapil Gill, Khori Mahua SDO Manoj Kumar, Khori Mahua के एसडीपीओ मुकेश महतो, सीआरपीएफ के सहायक कमांडेंट ब्रजेश कुमार एवं अन्य प्रशासनिक व पुलिस पदाधिकारी व जनप्रतिनिधियों के द्वारा शव पर पुष्प अर्पित कर श्रद्धांजलि दी गई। राज्यपाल dumka में तो सीएम Ranchi में करेंगे झंडोत्तोलन। 15 अगस्त स्वतंत्रता दिवस समारोह के अवसर पर राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन dumka में और मुख्यमंत्री Hemant सोरेन राजधानी Ranchi में झंडोत्तोलन करेंगे। dumka के पुलिस लाइन परेड ग्राउंड में आयोजित राजकीय समारोह में शामिल होते हुए राज्यपाल झंडोत्तोलन करेंगे। वहीं सीएम Ranchi के मोराबादी मैदान में झंडोत्तोलन करेंगे। इसके अलावा राज्य के मंत्री विभिन्न जिला मुख्यालय में झंडोत्तोलन करेंगे। मंत्रिमंडल सचिवालय एवं समन्वय विभाग द्वारा कौन मंत्री किस जिले में झंडोत्तोलन करेंगे, इसकी सूचना देते हुए सभी उपायुक्तों को पत्र भेज दिया गया है। बता दें, आलमगीर आलम साहेबगंज में, डॉक्टर रामेश्वर उरांव लोहरदगा में, सत्यानंद भोक्ता चतरा, चंपई सोरेन सरायकेला खरसावां, जोबा मांझी पश्चिमी सिंहभूम चाईबासा, वहीं बन्ना गुप्ता पूर्वी सिंहभूम जमशेदपुर और बादल पत्रलेख पलामू, मिथिलेश कुमार ठाकुर गढ़वा में करेंगे। स्वतंत्रता दिवस को लेकर Ranchi के ट्रैफिक रूट में बदलाव। स्वतंत्रता दिवस के मौके पर मंगलवार को मुख्यमंत्री Hemant सोरेन मोराबादी मैदान में झंडोत्तोलन करेंगे। झंडोत्तोलन कार्यक्रम को लेकर शहर में ट्रैफिक व्यवस्था में बदलाव किया गया है। ट्रैफिक व्यवस्था में बदलाव को लेकर ट्रैफिक एसपी के द्वारा आदेश जारी कर दिया गया है। स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर मंगलवार को सुबह छह बजे से रात के दस बजे तक राजधानी में भारी वाहनों की नो एंट्री होगी। वहीं मंगलवार को बड़े वाहनों के रूट डाइवर्ट किए गए हैं। इससे संबंधित आदेश भी ट्रैफिक एसपी हारिस बिन जामा ने जारी किया है। जारी आदेश के अनुसार मोराबादी स्थित कार्यक्रम स्थल पर सफ़ेद और नारंगी पास वाले वाहन प्रवेश कर सकेंगे। वहीं अन्य वाहनों को कार्यक्रम स्थल से दूर वाहन खड़ी करनी होगी। कार्यक्रम स्थल के लिए मोराबादी में पंद्रह ड्रॉप गेट लगाए गए हैं। पार्किंग की भी व्यवस्था की गई है।
Ranchi में भालू के हमले से सात लोग घायल। Ranchi जिले के लापुंग थाना क्षेत्र के सुदूरवर्ती जंगल और पहाड़ी क्षेत्र के सारंग लोया गांव में रविवार को एक भालू ने जमकर उत्पात मचाया। भालू ने गांव में घुसकर सात लोगों पर हमला कर दिया। हमले में घायल लोगों में जॉनी देवी, विनोद पारला, अजीत, सतीश, जोन, विजय मुंडा शामिल हैं। सभी घायल सारंग लोया गांव के निवासी हैं। जानकारी के अनुसार ग्रामीण रविवार को चर्च के प्रार्थना सभा में शामिल हुए थे। चर्च में प्रार्थना खत्म होने के बाद सभी ग्रामीण अपने गांव लौट रहे थे। इसी दौरान रास्ते में ग्रामीणों का सामना भालू से हो गया। देखते ही देखते भालू ने ग्रामीणों पर हमला कर घायल कर दिया। वहीं तोरपा निवासी एक अन्य युवक पर भी भालू ने हमला किया है। सात चरणों में होगी भाजपा प्रदेश अध्यक्ष की संकल्प यात्रा। वर्तमान हेमंत सोरेन सरकार को सत्ता से बाहर करने के लिए प्रदेश भाजपा अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी 17 अगस्त से संकल्प यात्रा शुरू करने वाले हैं। रविवार को प्रदेश भाजपा कार्यालय में संकल्प यात्रा को लेकर हुई विशेष बैठक के बाद इसका शेड्यूल जारी कर दिया गया। यह यात्रा सात चरणों में होगी। साथ ही इसका समापन Ranchi के मोराबादी में होगा। बैठक के बाद प्रदेश भाजपा महामंत्री प्रदीप वर्मा ने कहा है कि जब से झामुमो और कांग्रेस की सरकार राज्य में बनी है, तब से हत्या, अत्याचार, महिला उत्पीड़न और खनिजों की लूट भी बढ़ गई है। Ranchi विश्वविद्यालय में हर घर तिरंगा अभियान का आगाज। Ranchi विश्वविद्यालय के राष्ट्रीय सेवा योजना एवं नेहरू युवा केंद्र संगठन Jharkhand के संयुक्त तत्वाधान में 14 अगस्त को हर घर तिरंगा यात्रा निकाली जा रही है। इसमें बड़ी संख्या में छात्र भाग लेंगे। Ranchi विश्वविद्यालय में हर घर तिरंगा अभियान के तहत रविवार को रंगोली प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। Ranchi विश्वविद्यालय के आर्यभट्ट सभागार में तिरंगा रंगोली प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। इस मौके पर विद्यार्थियों ने देशभक्ति के रंग में रंगी तिरंगा रंगोली बनाई है। 15 अगस्त से तीन दिन तक Jharkhand में होगी भारी बारिश। Jharkhand में 15 अगस्त से भारी बारिश का अलर्ट मौसम विभाग ने जारी किया है। मौसम विज्ञान केंद्र के Ranchi स्थित मौसम केंद्र ने इस संबंध में येलो अलर्ट भी जारी किया है। रविवार को जारी स्पेशल बुलेटिन में मौसम विभाग ने कहा है कि Jharkhand में 15 अगस्त से 17 अगस्त तक भारी वर्षा की संभावना है। इन तीन दिनों तक लोगों को सावधान और सतर्क रहना चाहिए। कुछ विशेष बातों का ध्यान रखने की सलाह भी मौसम केंद्र ने दी है। बता दें, मौसम केंद्र के मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया है कि 15 अगस्त को प्रदेश के दक्षिणी पूर्वी और उससे सटे इलाकों में कहीं-कहीं भारी वर्षा होने की संभावना है। वहीं दक्षिणी पूर्वी इलाकों में कोल्हान प्रमंडल के तीन जिलों के अलावा सिमडेगा जिला भी आता है। इसके साथ राजधानी Ranchi, रामगढ़, बोकारो और धनबाद में भी वर्षा होने की प्रबल संभावना है।
स्वतंत्रता दिवस समारोह का फुल ड्रेस रिहर्सल। स्वतंत्रता दिवस पर Ranchi के मोराबादी मैदान में आयोजित झंडोत्तोलन समारोह के लिए प्रतिनियुक्त पदाधिकारियों की ज्वाइंट ब्रीफिंग की गई। इस दौरान पुलिस प्रशासनिक पदाधिकारियों को Ranchi के उपायुक्त सह जिला दंडाधिकारी एवं वरीय पुलिस अधीक्षक द्वारा निकाले गए संयुक्त आदेश के बारे में विस्तार से जानकारी दी गई। सभी प्रतिनियुक्त पदाधिकारियों को समय से प्रतिनियुक्त स्थल पर पहुंचकर कार्य एवं दायित्व का निर्वहन करने का निर्देश दिया गया। आपको बता दें कि डीआईजी अनूप बिरथरे व उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा ने परेड की सलामी ली है। आरएसएस और विहिप 14 अगस्त को मनाएंगे अखंड भारत संकल्प दिवस। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने 14 अगस्त को देश भर में अखंड भारत संकल्प दिवस मनाने की तैयारी की है। इस कार्यक्रम का आयोजन संघ की सभी शाखाओं के साथ साथ सार्वजनिक स्थलों पर भी होगा। बता दें, एक से डेढ़ घंटे के इस कार्यक्रम में पूरे परिवार के साथ संघ के स्वयंसेवक शामिल होंगे और भारत को फिर से अखंड बनाने का संकल्प लेंगे। इस कार्यक्रम में बाहर के भी लोगों से शामिल होने का आग्रह किया गया है। कार्यक्रम के दौरान अखंड भारत माता की पूजा करने के साथ ही उनकी आरती की जाएगी। साथ ही उपस्थित लोगों को बताया जाएगा कि प्राचीन समय में अखंड भारत कैसा था, हम कब कब विभाजित हुए हैं। हो भाषा को आठवीं अनुसूची में शामिल करने के लिए जंतर मंतर पर धरना देंगे आदिवासी। आदिवासी हो समाज युवा महासभा की टीम के 21 अगस्त को दिल्ली पार्लियामेंट स्ट्रीट जंतर मंतर में सम्मेलन और धरना प्रदर्शन कार्यक्रम में शामिल होने के लिए महासभा कला एवं संस्कृति भवन हरिगुट्टू चाईबासा में रविवार को तैयारी बैठक हुई। इसमें पूर्वी सिंहभूम, सरायकेला खरसावां और पश्चिमी सिंहभूम से आदिवासी हो समाज युवा महासभा के राष्ट्रीय, प्रदेश, जिला, अनुमंडल व प्रखंड कमेटी के प्रमुख पदाधिकारी शामिल हुए। अब तक दिल्ली जाने वालों में से लगभग 1200 लोगों ने रेलवे टिकट बुक कराई है और कुछ लोग हवाई यात्रा से नई दिल्ली पहुंच रहे हैं। सभी लोग 20 अगस्त को Jharkhand दिल्ली पहुंच जाएंगे। वहीं 21 अगस्त को हो भाषा को सम्मेलन सह धरना प्रदर्शन के माध्यम से भारतीय संविधान के आठवीं अनुसूची में शामिल कराकर राष्ट्रीय स्तर पर संवैधानिक मान्यता दिलाने के लिए विभिन्न राज्यों से हो समाज की ओर से दावा करेंगे। dumka डीआईजी व डीसी में विवाद। उपराजधानी dumka में स्वतंत्रता दिवस पर हर वर्ष Jharkhand के राज्यपाल झंडोत्तोलन करते हैं, लेकिन राज्यपाल के कार्यक्रम के पूर्व ही dumka में डीसी ए डोड्डे और डीआईजी सुदर्शन मंडल के बीच विवाद खड़ा हो गया है। इसके बाद डीसी ने राज्य के मंत्रिमंडल सचिवालय और निगरानी विभाग को पत्र लिखकर डीआईजी सुदर्शन मंडल की शिकायत की है। वहीं डीसी ने बताया है कि डीआईजी के कारण असमंजस और दुविधा की स्थिति उत्पन्न हो गई है। इसका प्रभाव मुख्य समारोह पर पड़ सकता है। मामला डीआईजी से जुड़ा है। ऐसे में डीसी ने पूरे मामले की जानकारी अपने पत्र के जरिए अपर मुख्य सचिव अविनाश कुमार और डीजीपी अजय कुमार सिंह को भी दी है। धन्यवाद।